Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम Designer Sleeves की cutting और stitching करेंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे फैब्रिक और लेस ली है। तो इसकी जो cutting है वो पहले हम पेपर पर करेंगे। तो नॉर्मल sleeves हमें कट करनी है। sleeves की लेंथ हम यहाँ पर रखेंगे 8.5 इंच। तो अपर पार्ट जो है वो हमें 7 इंच का रखना है, 1.5 इंच का हम बेल्ट लगाएंगे। तो 7 इंच टोटल रखनी है, जिसमें हमने 1 इंच प्लस किया मार्जिन का। तो 8 इंच पे हमने मार्किंग करते हुए लाइन को ड्रॉ कर देना है। यहाँ से हम मार्किंग करेंगे 3.5 इंच पर। जो हमारा आर्मोल था वो है 10.5 इंच। तो 10.5 इंच पे मार्किंग करते हुए डाउन कर दिया है sleeves को। sleeves राउंड है 14 इंच, उसका हाफ लेना है 7 इंच और 2 इंच लेना है मार्जिन के लिए। तो 9 इंच पे मार्किंग करते हुए लाइन को ड्रॉ किया। फ्रंट शेप देना है इस तरीके से, लीप टाइप का शेप देना है हमें इसमें। इसे हमें कट कर देना है। ये देखिए कट कर दिया। तो नॉर्मल sleeves हमारी कट हो गई है। अब हमें यहाँ पर फैब्रिक लेना है। तो फैब्रिक की जो लेंथ है वो भी हमने यहाँ पर 8 इंच ही ली है। ठीक है, अब इसको इस तरीके से सेंटर से फोल्ड करेंगे और सेंटर पर एक मार्किंग कर लेनी है ऊपर नीचे दोनों साइड पर। इसकी जो टोटल लेंथ है वो हमने 29 इंच की रखी है। मतलब ये सिंगल जो है वो 29 इंच का है, डबल करेंगे तो 14.5 इंच का है। अब सेंटर से हमें 2-2 इंच पे मार्किंग करनी है, तो 3 टाइम्स हम मार्किंग करेंगे। ऊपर के साइड पे हम मार्किंग करेंगे 2-2 इंच के गैप पर। ये देखिए यहाँ पर भी हमने मार्किंग कर दी। अब देखिए जो सेंटर था ना हमारा, उसको रखना है और इस तरीके से प्लेट्स डालनी है इस पर। दूसरे साइड पर भी इसी टाइप से प्लेट्स डाल लेना है। ये देखिए प्लेट्स को डाल लिया। अब ऊपर के साइड वाली प्लेट्स डाल लेनी है। ये देखिए इस टाइप से।
ये देखिए प्लेट्स को हमने डाल दिया है। अब यहाँ पर जो हमने पेपर कटिंग की थी ना, उसको इसके ऊपर रखना है इस तरीके से और इसको अच्छे से सेट कर देना है। ये देखिए तो सेट कर दिया। अब जो हमारी पेपर है ना, उसके साइड से हमको स्टिच करना है, यानी कि उसके पेपर के ऊपर ही स्टिच करना है। तो जो पेपर की कटिंग हमने की है वो हमने सिर्फ प्रॉपर शेप लेने के लिए की है स्लीव्स का, क्योंकि हमने यहाँ पर प्लेट्स डालनी है तो वो पार्ट्स आपके छोटे बड़े हो गए हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पर इसमें प्लेट्स डालने के लिए पेपर कटिंग को कट किया था। अब साइड का जितना भी एक्स्ट्रा मार्जिन है उसको कट कर देना है, साइड का जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है। तो देखिए इसको कट कर दिया। ये देखिए इस टाइप का शेप आया, यहाँ से हल्का सा पेपर एक्स्ट्रा है तो उसको कट कर देना है। अभी यहाँ पर हमें एक पट्टी लेनी है, तो पट्टी की जो विड्थ है वो हमें ढाई इंच की रखनी है और उसको यहाँ पर नीचे के साइड रखना है, उल्टे उल्टे साइड पर, और इसे स्टिच कर देना है। एक स्टिच हम इसके ऊपर से करेंगे ताकि अच्छे से फिनिशिंग आ जाए इसमें। अब इसको यहाँ से थोड़ा थोड़ा सा फोल्ड करना है, ज़्यादा फोल्ड नहीं करेंगे क्योंकि इसमें हम लेस भी लगाने वाले हैं, तो लेस भी काफ़ी हार्ड है, तो उसको हमें ज़्यादा फैब्रिक इसमें नहीं लेना है फोल्ड करने में, वरना ये ज़्यादा मोटा टाइप का हो जाएगा। ये देखिए तो हमने इसको स्टिच कर दिया है। अब इसके ऊपर हमें लेस को स्टिच कर देना है। ये देखिए तो जो आपकी लेस है और नीचे का जो बेल्ट है वो इक्वल होना चाहिए, छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए। तो अभी हमें इसको स्टिच कर देना है। तो देखिए हमने बेल्ट को स्टिच कर दिया है। अब जिसका पेपर है वो हमें निकाल देना है यहाँ से, तो इजीली पेपर हट जाएगा यहाँ से।
ये देखिए, तो इस टाइप से पूरा पेपर को हटा देना है। तो देखिए कितनी फिनिशिंग आ गई हमारी स्लीव्स में। तो स्लीव्स हमारी बनकर कंप्लीट हो गई है। तो बहुत ही यूनिक पैटर्न है, इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you.